अस्सलाम वालेकुम welcome back to my channel. I hope आप सब ठीक हों। अल्लाह पाक आप सबको जहाँ भी रखे, बहुत ज़्यादा खुश रखे। और आज मैं आपके लिए बहुत ही यूनिक सी वीडियो लेकर आई हूँ, जिसमें मैं आपको डोरी जो है सीधा करने का मेथड बताऊँगी। और इतने आसान मेथड बताऊँगी ना कि आप बिल्कुल हैरान हो जाएँगे। और इसके लिए जो है ना, हमें सबसे पहले जो है क्या करना है, हमें जो है मैचिंग का धागा ले लेना है। और डिसकलर धागा जो है वो हमें बिल्कुल भी नहीं लगानी है। अदरवाइज़ जो है ना स्टिच होने के बाद जो है वो नज़र आ रही होती है। सो हम यहाँ मैचिंग का धागा लगाएँगे। और इसके बाद अब मैं आपको यहाँ बता रही हूँ डोरी को जो है ना हमने सीधे तरह, सीधे रख करके उसे जो है फ़ोल्ड कर लेनी है। ये देखिए सीधे साइड से मैंने फ़ोल्ड किया इसे और उसके बाद जो है आपने क्या करना है सेंटर से स्टिच लगानी है। और मैं जो हूँ ना यहाँ आपको पेन से ड्रॉ करके बता रही हूँ आपकी आसानी के लिए। ये देखिए इस तरीके से बिल्कुल आपने सेंटर से ही निशान लगानी है और सेंटर से निशान लगाने के बाद जो है ना हम इसी पे स्टिच लाएँ, स्टिच लगाएँगे। और स्टिच जो है हमारी जो है सिलाई करने के टाइम जो है वो हमारी इधर उधर ना हो, बिल्कुल सेंटर से ही सिलाई रखनी है। अदरवाइज़ डोरी सीधा करने के टाइम जो है ना वो आपको बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होगी और डोरी सीधी नहीं होगी। सो इस बात का आपने बिल्कुल ध्यान रखना है। और अब मैं यहाँ इसकी बिल्कुल सेंटर से सिलाई लगाऊँगी। और ये देखें, इस तरीके से जो है ना आपने बिल्कुल सेंटर से ही सिलाई लगानी है। और सिलाई जो है ना वो बहुत ज़्यादा मुश्किल नहीं है और आपने बिल्कुल जो है ना वो दिल से सिलाई सीखनी है और ज़्यादा जो है ना इसे मुश्किल बिल्कुल भी नहीं समझना है, ठीक है? तो आपके लिए जो है बहुत ज़्यादा आसानी हो जाएगी और बिल्कुल भी मुश्किल नहीं लगेगी। इस तरीके से आपने जो है ना, ये देखें सेंटर से मैं सिलाई लगाई हूँ और अब आपने यहाँ कहना है कि मैचिंग का धागा तो दिखाई थी मगर अब यहाँ डिसकलर धागा है। तो मैं जो हूँ ना यहाँ मशीन में ऑयल लगा कर रखी थी और उसकी वजह से है ना थोड़ी सी ऑयल जो है वो स्टिच के ऊपर आ गई है। अच्छा डोरी जो है ना आपने वो बहुत ज़्यादा जो है ना खींच कर भी नहीं रखनी है। और ना ही बहुत ज़्यादा लूज़ रखनी है। बस आपने नॉर्मल बिल्कुल इस तरीके से दोनों को बस आपने रखना है और स्टिच लगा देनी है। बिल्कुल भी डोरी को जो आप अगर ना खींचेंगे नहीं, ठीक है, नॉर्मल स्टिच लगानी है। और अपनी जो मशीन है ना वो आपने हर वक्त जो है क्लीन रखनी है, साफ़ करके रखना आप उसे। और अगर आप एक एक सूट जो है वो आप स्टिच कर लिए हैं और उसके बाद जो है ना आपने मशीन में थोड़ा सा ऑयल डालकर छोड़ देना है। और नेक्स्ट डे जब आप सिलाई करने बैठे उस टाइम जो है ना आपने थोड़े थोड़े से मशीन को जो है फैब्रिक वगैरह से आपने साफ़ कर लिया। तो इसके इसके, इससे ये हो गया कि आपको जो है ना सिलाई करने में बहुत अच्छा लगेगा और आपकी सिलाई जो है ना वो फिनिशिंग से होगी। और गोल्डन वाली डोरी में जो भी मेथड मैं आपको बताई हूँ as it is same to same आपने रेड वाली डोरी में भी सेम वही मेथड फॉलो करना है। और इसी तरीके से अब ये रेड वाली डोरी भी जो है पूरी कंप्लीट कर लेंगे इस तरीके से सिलाई लगाने के बाद। और बहुत ही आसान है, इस तरीके से आपको बिल्कुल भी मुश्किल नहीं समझना कुछ भी। और अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ जो है दोनों डोरियाँ जो है हमारी बनकर कंप्लीट हो गई है।
और अब डोरी जो है कंप्लीट होने के बाद अब हम डोरी सीधा करेंगे और सीधा करने के लिए सबसे पहले आपने निडल लेना है और निडल लेने के बाद जो है आपने इसमें दो डबल धागा लगाना है। और आप चाहें तो तीन डबल धागा भी लगा सकते हैं, क्योंकि ना सीधा करने के टाइम जो है ना वो धागा टूट जाता है। और यहाँ आपने गिठान लगाना है, दो तीन गिठान आपने लगाना है इस तरीके से, जैसा मैं आपको दिखाई हूँ ना, ये देखें इस तरीके से थोड़ी, थोड़ा बड़ा गिठान होना चाहिए। और छोटा गिठान लगाएँगे तो वो बिल्कुल भी डोरी जो है ना वो सीधी नहीं होगी। और मैं आपको धागे का जो है ना लंबाई बताती हूँ, मैंने कितना बड़ा धागा लिया है। और धागा जो है आपने बिल्कुल भी छोटा नहीं लेना, ठीक है। ये जो है ना तकरीबन मैं ये देखें थर्टी सिक्स है हमारी ये धागे की जो लंबाई है ना, मैं यहाँ थर्टी सिक्स ली हूँ। तो आपने भी इस तरीके से ले लेना है। इससे जो होगा ना धागा आप जितना बड़ा लेंगे ना तो आप डोरी जो है उतनी ज़्यादा जो है आपने आप सीधा कर सकते हैं। और वीडियो जो है ना वो डिटेल में शेयर इसलिए कर रही हूँ, आप मेरी वीडियो से कुछ सीख जाएँ, मकसद यही है डिटेल में वीडियो शेयर करने की। और यहाँ मैं आपको बता दूँ, जितना बड़ा जो है ना मैं धागा ली हूँ ना, इतने बड़े धागे में आप कितनी बड़ी डोरी जो है वो सीधी कर सकते हैं। और इसकी मेजर मैं आपको बता रही हूँ, यहाँ जो है ना एक इंची टेप जो है फुल कंप्लीट हो गई है और अब ये हमारी सेकंड इंची टेप जा रही है। अब आप देखें ये डबल है और इतनी बड़ी डोरी जो है ना हम सीधा कर लेंगे, जितने बड़े धागा जो है मैं आपको बताई हूँ। और ये भी हमारा एक्स्ट्रा है इतना बड़ा, अब मैं इसे भी आपको नाप कर दिखा देती हूँ इसकी क्या मेजरमेंट आ रही है। और इसकी जो मेजरमेंट है वो कुछ अट्ठाईस इंच होगी, ये देखें, हाँ अट्ठाईस इंच है इसकी मेजर, मतलब डबल इंची टेप है हमारे पास, इतनी बड़ी डोरी जो है हम सीधा करेंगे। और और अब आप आप यहाँ वीडियो को गौर से देखें, जहाँ से मैं निडल निकाली हूँ इसके साइड में जो है मैं इसे थोड़ा सा कपड़ा रखी हूँ। और ये जो है हमारी खुले वाली साइड है और ये जो साइड है ये बंद वाली साइड है। आपने बंद वाली साइड से जो है निडल बाहर निकालना है और साइड से देखें ये ज़रा सा फैब्रिक जो है मैं यहाँ बचा कर रखी हूँ और ये आपने लाजमी रखना है। और इसकी वजह से जो है ना धागा जो है हमारा बाहर नहीं निकलता। और अब जो है जहाँ से मैंने निडल पहले गुजारी थी इसी तरीके से आपने दोबारा इसकी ही साइड से आपने दो बार निडल इस तरीके से करनी है, ठीक है। आप चाहें तो तीन दफ़ा भी कर सकते हैं अपनी आसानी के लिए। और अब जो है उसके बाद निडल की जो बैक साइड है ना उससे हम डोरी जो है सीधा करेंगे। और अब जो है डोरी सीधा करने के लिए आपको नीचे से जो है धागा जो है ना बिल्कुल सीधा करते रहना है, स्ट्रेट टाइप करना है आपने धागे को। और सेम टू सेम इस तरीके से आपने डोरी जो है सीधी करनी है, जैसे वीडियो में आप देख रहे हैं इसी तरीके से। और धागा जो है आपको यहाँ से बिल्कुल सीधा करते रहना है इस तरीके से। और धागा जो है बिल्कुल हमारे जो है यहाँ पे दी एंड होने वाला है अब। और डोरी जो है जहाँ जहाँ पे ख़त्म हो वहाँ आपने जो है टाइट से पकड़ना है। और उसके बाद जो है जहाँ हमने धागे का जो गिठान लगाया है ना उसे आपने यूँ मूव करना है, धागे का गिठान जो है वो डोरी के अंदर चले जाए। इस तरीके से आपको ऊपर की तरफ धागे की जो गिठान है ना उस तरीके से करना है। तो आपकी डोरी जो है ना, ये देखें इस तरीके से आपने गिठान लगाकर, गिठान पकड़ कर इस तरीके से आपने ऊपर से खींचना है। और गिठान जैसे ही अंदर आएगा ना तो डोरी जो है वो हमारी बहुत ही आसानी से सीधी हो जाएगी और बिल्कुल भी मुश्किल नहीं है, बहुत आसान है। आपने ज़रूर ट्राई करना है और ट्राई करके अगर आपसे हो जाए तो आप मुझे कमेंट्स में लाज़मी बताना आपको ये मेथड कैसा लगा। और एक एक चीज़ जो है वो बिल्कुल मैं डिटेल में बताई हूँ। बस ये ध्यान रखना है आपको ऊपर से जो है टाइट से पकड़ना है डोरी को डोरी को और धागे का जो गिठान है ना उसे आपने बस ये मूव करना है, धागे की गिठान जो है वो डोरी के अंदर चले जाए। इस तरीके से जो है ना आपकी बहुत अच्छी सी डोरी जो है वो सीधी हो जाएगी। और I hope मैं आपको समझा सकूँ इस वीडियो के अंदर, आपको I think समझ आ जाए। और ये देखें इस तरीके से जो है ना बहुत ही आसानी से ये जो है ना सीधी हो जाती है और मुझे बिल्कुल भी मुश्किल नहीं लगता, मुझे तो बहुत आसानी लगती है इस तरीके से। और इसकी जब डिज़ाइन आप कोई भी बनाएंगे ना तो वो बहुत ज़्यादा अच्छी लगती है डिज़ाइनिंग और बहुत ही ब्यूटीफुल सा लुक आता है सूट में और बहुत प्यारा लगता है इस तरीके का सूट इस तरीके से आप अगर बनाएंगे। और मेहनत लगती है मगर ये है कि बहुत ज़्यादा अच्छा सूट तैयार हो जाता है। और अगर जो है ना आप एक साथ जो है इतनी बड़ी डोरी जो है सीधी नहीं कर सकें तो आपने क्या करना है, आप एक गज़ के करीब आप डोरी ले लें और पहले सबसे पहले जो है आप उसे ट्राई करें। अगर वो आपसे हो जाए तो फिर आप उससे थोड़ी सी बड़ी डोरी आप सीधी करें और इस तरीके से जो है ना आसानी होगी आपके लिए। और अल्हम्दुलिल्लाह डोरी जो है हमारी यहाँ तैयार हो गई है और अब मैं इसे नाप कर दिखा रही हूँ मैं आपको। ये फुल इंची टेप यहाँ पे कंप्लीट हुई और अब ये दूसरी इंची टेप जा रही है। और जितने बड़े जब मतलब मैं ली थी ना इतना बड़ा जो है ना ये पूरी डोरी जो है वो सीधी हो गई। ये डबल इंची टेप होने के बाद जो है अब ये हमारे पास जो है अट्ठाईस इंच के करीब ये जो डोरी है हमारी ये कंप्लीट है यहाँ। और इतनी बड़ी डोरी जो है आप आसानी से सीधी कर सकते हैं, बस आपने कोशिश करनी है। और अब मैं यहाँ आपको छोटी सी डोरी में भी डोरी सीधा करके मैं दिखा दे रही हूँ। ये देखें बस सेम वही मेथड है, आपने जो है साइडों में कपड़ा लाजमी रखना है वरना फिर आपका धागा जो है वो वैसे ही बाहर आ जाएगा। और नीडल के बैक साइड से अब आप डोरी को जो है जल्दी जल्दी से सीधी कर लेंगे। और यहाँ तक वीडियो देखने के बाद अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप इसे जल्दी से सब्सक्राइब कर लें और लाइक भी करें और मैसेज में मुझे बताना आपको ये मेथड कैसा लगा। और इसके बाद जो है ये देखें बॉल इस तरीके से आपने पकड़ कर और ऊपर से खींचना है। ये देखें इस तरीके से आपको खींच कर रखना है और धागे की गिठान जो है ना इस तरीके से आपको अंदर की तरफ मूव करनी है। और ये इस तरीके से बस आसानी से जो है सीधी हो जाती है इस तरीके से। और कुछ भी मुश्किल नहीं है, अगर आप किसी चीज़ को अगर आसान बनाना चाहें ना तो वो बहुत ज़्यादा इजी हो जाती है आपके लिए, बस आपने कोशिश करनी है। और ये देखें इस तरीके से जो है ना बहुत आसानी से सीधी हो जाती है और आप ट्राई ज़रूर करना इसे बनाकर, ठीक है। और मैं इस डोरी से ये डिज़ाइन बनाई हूँ और अभी जो है इसकी स्टिच जो है वो अनकम्प्लीट है और जब ये कंप्लीट हो जाएगी तो मैं इसकी डिटेल वीडियो जो है आपके साथ ज़रूर शेयर करूँगी और ये डिज़ाइन आप ख़ुद बनाना सीख जाएंगे और बहुत ही आसान मेथड मैं आपको बताऊँगी, ठीक है। और कमेंट्स करके लाज़मी बताना आपको मेरी आज की वीडियो कैसी लगी।
और ये जो डोरी है ना, ये गोल्डन डोरी जो है दस गज़ है और ये रेड वाली डोरी है, ये भी दस गज़ है। तो इससे मैं सूट जो है पूरी डिटेल में आपके साथ शेयर करूँगी तो आपको समझ आ जाएगा, लेकिन इसकी मेज़रमेंट जो है वो दस गज़ दोनों डो, दस दस गज़ दोनों डोरी है, ठीक है। और उम्मीद करती हूँ मेरी आज की वीडियो आपको अच्छी लगी हो और अगर थोड़ी सी भी अच्छी लगी हो तो आप इसे लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। और सिलाई से रिलेटेड और भी वीडियोज़ मेरे चैनल पर मौजूद है, आप उसे देख सकते हैं। और उम्मीद करती हूँ मेरी आज की वीडियो जो है आपको अच्छी लगी हो, आप इसे लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। और दुआओं में याद रखें। अल्लाह हाफिज़।